नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे किसी भी विभाग के विभागीय लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी द्वारा लोक शिकायत निवारण अधिकार अधिनियम के तहत यदि ठीक से सुनवाई नहीं करते हैं या आप उनके आदेश से संतुष्ट नहीं हैं तो विभागीय लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी के आदेश के खिलाफ प्रथम अपील प्राधिकार के समक्ष किस प्रकार आवेदन दायर करेंगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं, नए हैं, वो लाल कलर का सब्सक्राइबर का बटन अवश्य सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा इसे इतना शेयर करें कि हर व्यक्ति को, हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए हम लोग देख रहे हैं यह प्रथम अपीलीय प्राधिकार के समक्ष किस प्रकार आवेदन लिखेंगे। तो लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी में मैंने राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में विभागीय लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी के समक्ष कई अंचलों, कई प्रखंड, कई अनुमंडल, कई जिले से संबंधित मिलाकर एक सामूहिक शिकायत किया था, जो कि राज्य लेवल पर था, जिसकी सुनवाई 18 अगस्त को, सॉरी, जिसकी सुनवाई हाँ 18 अगस्त को होनी थी, जिसमें मैं उपस्थित नहीं हो पाया किसी कारण से, जिसमें विभागीय लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी द्वारा हमारे शिकायत को सुझाव मानकर मेरे शिकायत को अस्वीकृत कर दिया गया तथा अंतिम में लिख दिए परिवादी यदि संतुष्ट नहीं है तो निर्धारित तिथि के अंदर अपील दायर कर सकते हैं। तो इनके खिलाफ अपील संयुक्त सचिव या विशेष सचिव के समक्ष होगा। तो किस प्रकार प्रथम अपीलीय पदाधिकार के समक्ष आवेदन करेंगे, आप लोग देखें तथा इसे बिना स्किप किए हुए देखेंगे तो आप लोगों को ठीक से समझ में आएगा। तो आप देख रहे हैं इस तरह का ऐसे फॉर्म मिलता है लोक शिकायत केंद्र पर। यदि फॉर्म ना हो तो इसे आप सादे कागज़ पर भी साफ साफ से इस तरह लिखकर या टाइप करवाकर ऑनलाइन करवा सकते हैं। मैंने यह सादे कागज़ पर एक आवेदन बनाकर खुद ऑनलाइन किया है, आप लोग भी इस तरह कर सकते हैं। लिखेंगे प्रथम अपीली प्राधिकार के समक्ष आवेदन पत्र, मूल परिवाद संख्या। पहली बार जब लोक शिकायत निवारण केंद्र पर जब कोई शिकायत की जाती है तो उसे एक परिवाद संख्या दिया जाता है। आप लोग देखें ऊपर है इसी को मूल संख्या कहा जाता है, मूल परिवाद संख्या, उसी को यहाँ ऊपर में लिख देना है। सेवा में प्रथम अपीलीय प्राधिकार, जिस भी विभाग के लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी के समक्ष शिकायत की गई है उस विभाग का नाम लिखेंगे। मैंने राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार के खिलाफ शिकायत किया था, तो इसमें पहला में लिखेंगे अपीलार्थी अपना नाम। चूँकि मैंने सामूहिक राज्य लेवल पर शिकायत किया था इसलिए मैं अपना नाम लिखा हूँ, वो अन्य लिख दिया हूँ। पिता का नाम जो मुख्य आवेदक हैं, जैसे मैं मुख्य आवेदक था, उनके पिता का नाम लिखेंगे, पता पूरा लिखेंगे, मोबाइल नंबर देंगे। पाँच में लिखेंगे जिस आदेश अथवा जिन्होंने इनकार या विलंब किया है के विरुद्ध अपील दायर किया गया है, तो विभागीय लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के आदेश के खिलाफ मैंने अपील दायर किया है, इसलिए लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी लिख दिए, विभाग का नाम लिख देना है। छह में उस आदेश की विशिष्टियाँ जिसके विरुद्ध अपील किया जा रहा है। हम लोगों के शिकायत को विभागीय लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी द्वारा सुझाव समझकर हम लोगों के वादों को जानबूझकर अस्वीकृत कर दिया गया है एवं आदेश से संतुष्ट नहीं होने पर अपील दायर करने की सलाह दी है। जो भी आप लोगों को आदेश में कुछ कमियां, कुछ गलतियां, कुछ जो भी आप लोगों को लगे विशिष्टियां, उसे छः नंबर में ही लिखना है। साथ में अपील का आधार, उभय पक्ष अनुपस्थित रहने के कारण भी हम शिकायतकर्ताओं को पर्याप्त समय सुनवाई हेतु नहीं दिया गया। चूँकि मैंने जिसके खिलाफ शिकायत किया था वो भी नहीं उपस्थित हुए थे और हम लोगों के तरफ से भी कोई उपस्थित नहीं हुआ था, जिस कारण दोनों पक्ष अनुपस्थित था। लेकिन लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी द्वारा एक ही डेट में शिकायत को सुझाव सम-, समझकर अस्वीकृत कर दिया गया। आठ में मांगी गई राहत, जिला मधेपुरा अंतर्गत अनुमंडल डीसीएलआर उदाकिशुनगंज, अंचल आलमनगर, चौसा, मुरलीगंज व अन्य अंचल में कार्य समय नहीं किया जाता है। डीसीएलआर उदाकिशुनगंज भ्रष्टाचार के कारण दखल कब्जा के सत्यापन के नाम पर मनमानी रुपया मांगता है, वो नकल भी नहीं देता। वो अंचल कार्यालय में भी सौ समय नकल, भूमि मापी, परिमार्जन का कार्य नहीं किया जाता। दाखिल खारिज भी वर्षों से लंबित है। जिला भागलपुर के अनुमंडल कार्यालय एसडीओ वो डीसीएलआर नवगछिया भी ससमय कार्य नहीं करते। वो अंचल नाथनगर वो नारायणपुर के भी कार्य लंबित हैं। वो वरिष्ठ पदाधिकारी के आदेश पर भी कार्य नहीं किया जाता है। जिला पूर्णिया के धमदाहा डीसीएलआर द्वारा भी कार्य का ससमय निष्पादन नहीं होता है। वो अन्य जिला के भी यही हाल है, तो उसी पर विभागीय कार्रवाई भी करवाया जाए। यह हम लोगों की मुख्य शिकायत और मांग है।
जिसे यहाँ आठ नंबर में लिखेंगे। आप लोगों को भी जो भी शिकायत मांग हो इसे लिखेंगे। नौ, कोई अन्य सुसंगत सूचना, भ्रष्टाचार के कारण ये सभी कार्य को ससमय नहीं करते, जो मनमानी रुपया देते हैं उनका कार्य पहले हो जाता है। इस प्रकार आप लोगों को भी किसी भी कार्यालय में इस तरह देखने को मिला होगा तो आप लोग भी उस कार्यालय की शिकायत कर सकते हैं, हस्ताक्षर कर देंगे। आदेश की स्वाभिप्रमाणित लगेगी, ये स्वाभिप्रमाणित देंगे। आदेश के साथ एक प्रति मैंने संलग्न किया है जो lok shikayat nivaran पदाधिकारी के समक्ष दिया गया था। देखिए इसमें लिखा गया हुआ, उपयुक्त विषय में कहना कि हम लोग विभिन्न जिला एवं अंचल के अनुमंडल कार्यालय से संबंधित शिकायत कर रहे हैं। जब स्पष्ट लिखा गया था कि शिकायत हम लोगों को कर रहे हैं तो इस शिकायत को वे सुझाव समझकर अस्वीकृत कर दिए थे, जिसके लिए मैंने यह प्रथम अपील किया है। यह स्वअभिप्रमाणित प्रति है, मैंने वेब कॉपी नेट के द्वारा निकलवाया है। विभाग से भी आदेश की प्रमाणित छाया प्रति दी जाती है, लेकिन मैंने नेट के द्वारा ही निकलवा के यह अपील दायर किया है। आप लोग भी अवश्य अपील करें तथा भ्रष्टाचार के खिलाफ शिकायत अवश्य करें, जिससे बिहार में या अन्य राज्य में हो रहे भ्रष्टाचार में कमी आए और भारत भ्रष्टाचार से शीघ्र मुक्त हो सके। जय हिंद।